इस स्टूडेंस में देखें, for each of the following sets, write empty or not empty in the blanks, इस question में हम blanks में लिखेंगे empty या not empty, पहले ये first set देखें, the set of whole numbers less than 1, इस set में 1 से छोटा whole number 0 आएगा, तो फिर ये empty set नहीं होगा, यहां हम लिखेंगे not empty, अब इसमें देखें, the set of English alphabet between you and me, ये set empty होगा, क्योंकि U और B के दर्वियार में कोई alphabet नहीं आता, तो यहां हम लिखेंगे empty, अब ये देखें, the set of vowels other than A and O, इस set में O और A के इलावा दूसरे vowels आएगे, E, I, U आएगे, तो ये फिर empty set नहीं होगा, यहां हम लिखेंगे not empty, अब ये देखें, the set of natural numbers less than 1, ये set empty ह होगा, क्योंकि manh से चोटा natural number नहीं होता, सरवसे चोटा natural number 1 ही होता है, ये हम लिखेंगे empty, अब इसमें देखें,the set of even numbers which are odd numbers, ये भी set empty होगा, क्योंकि human number और और नमबर दोनों ही डिपरेंट होते हैं, जो ओड होते हैं वो इमन नहीं होते हैं और नमबर नहीं होते हैं, तो यहां निखेंगे हैं हैं एम टी